बेइंतहा बेइंतहा यूँ प्यार कर बेइंतहा।
Hi everyone welcome to my channel. So guys आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ एक बहुत ही ट्रेंडी Makeup look जो कि है है Clean Girl Makeup look. जैसे कि आपने देखा होगा यूट्यूब पर बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है ये चीज़, तो मैंने सोचा कि मैं भी आपके साथ शेयर करूँ। Clean Girl Makeup है क्या? एकदम no makeup look type makeup look है ये, और ये एकदम बिल्कुल नेचुरल सा लगता है। ऐसा नहीं लगता हमने बहुत ज़्यादा मेकअप थोपा है, बल्कि हम लगाते सारा मेकअप है लेकिन इतना ज़्यादा नहीं लगाते हैं और एकदम फ्रेश सा लुक आता है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं एंड ये Makeup look create कर कर देखते हैं। सबसे पहले मैंने अपने फेस को वॉश कर लिया है एंड इसके बाद में मैं यहाँ पर Ponds का, ये Ponds है ना, हाँ, ये Ponds का सुपर लाइट जेल यूज़ कर रही हूँ। स्किन का जो बेस है वो ग्लॉसी एंड स्मूथ रहे, तो that's why I am using this. और ये ऑयल फ्री टाइप की होती है ना, तो इसलिए मैं इसको यूज़ कर रही हूँ। ये देखिए मैंने ये अप्लाई कर लिए। उसके बाद में आप टोनिंग करना चाहें तो कर सकते हैं आप, इसके पहले एंड इसके बाद भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। ये है अल्प्स गुडनेस का टोनर, सो मैं इसको यूज़ कर लेती हूँ। ये सिर्फ ऑप्शनल है, if you want so you can. Okay, हमारा स्किन केयर हो गया। इसके बाद में जो मेन है ना वो इसमें ये है कि जो आपके हेयर्स हैं तो उसका मेन रोल है इस Makeup look में, क्योंकि इसमें जो हेयर्स हैं ना वो हमें स्लीक टाइप रखने हैं। तो आपको क्या करना है, बहुत ही नॉर्मल आपका हेयर स्टाइल रहेगा, बस आपको, आपको बीच में से ऐसे साइड कर, ये हो गया हमारा। और उसके बाद में इसको अच्छे से टाइट करना है, ऐसे ऐसे हेयर्स को लेकर टाइट करना है। करना सिंपली एक रबर बैंड लेना है और उसकी हेल्प से इसको और बंद लेना है। जो हेयर्स हैं उनको ना बहुत ही ज़्यादा स्मूथ और ऐसे चिपके हुए टाइप करना है। आपके पास हेयर जेल है, वो sorry I am sorry hair wax है, आप उसको यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास नहीं है नो प्रॉब्लम, आप क्या कर लीजिए, ये पाँच रुपये की वैसलीन आती है, आपके पास होगी, आप इसको भी यूज़ कर सकते हैं। हम कैसे यूज़ करेंगे, आप ये स्पूली ब्रश होता है, mascara ब्रश एंड जो भी इसको बोलते हैं, स्पूली ब्रश, इसको ले लीजिए एंड अपने को यहाँ यहाँ साइड में आपको लगाना है, जिससे कि ये जो बेबी हेयर्स हैं ना वो अच्छे से छिप जाएं और मतलब बैठ जाएं, क्योंकि ये बहुत निकलते हैं, आप देख सकते हो। इसको अच्छे से लगाने के बाद इससे सेट कर लीजिए। गाइस इस makeup look का ये जो पार्ट है ना जो मैं कर रही हूँ, ये सबसे ज़्यादा मेन है इसमें। ये बहुत ही ज़्यादा ट्रेंडी makeup look है। आपने देखा होगा ज़्यादातर जो टिकटॉक्स आ रही हैं ना, टिकटॉक तो अब बंद हो गई है, वेल Instagram रील्स, तो वो ना सारी ऐसे ही लुक्स में आ रही हैं, इसलिए मुझे इस लुक को क्रिएट करना पड़ा। ये देख सकते हैं आप, अच्छे से हो गया ना। अभी अगर थोड़ा सा और होगा ना तो वो हम अपने makeup look क्रिएट होने के बाद भी कर सकते हैं। It's not a big deal. Okay, after doing this हमें क्या करना है, हमारा स्किन केयर भी कंप्लीट हो गया है, हमारा ये जो हेयर स्टाइल है ये भी थोड़ा थोड़ा कंप्लीट हो गया, थोड़ा नहीं पूरा कंप्लीट हो गया। अगर आप चाहें तो एक पीछे क्लेचर का यूज़ कर सकते हैं एंड अगर आप चाहें तो ऐसे पोनी भी बना सकते हैं, ऐसे भी रहने दे सकते हैं। मैं लास्ट में देखूंगी, अगर मुझे ये ऐसा अच्छा नहीं लगेगा तो फिर मैं क्लेचर लगा लूँगी और इसको एक टाइप वन टाइप में बना लूँगी ऐसे करके। ओके, हम मेकअप करना स्टार्ट करते हैं। स्किन केयर कंप्लीट हो गया है, मैं ये बात आपसे पता नहीं कितनी बार बोल चुकी होंगी। सो ये गाइज़, ये है मेरे पास Ny Bae का pro strobe cream pink topaz. ये बहुत ही अच्छी हाईलाइटिंग बेस क्रीम है और मैं आपको इसको यूज़ कर कर दिखाती हूँ। सबसे पहले मैं इसको यूज़ करूँगी क्योंकि मुझे जो अपना मेकअप का बेस चाहिए, मेकअप का बेस जब मेकअप पूरा क्रिएट हो जाएगा ना तब भी मुझे अपना ग्लॉसी एंड थोड़ा सा चमकता, ऐसा नहीं क्या मतलब जैसे कि हम पार्टी में जा रहे हैं, नो, ऐसा नहीं करना है। हम बहुत ही Dewy लुक चाहिए ना तो हम इसका यूज़ करेंगे, हम किसी हाइलाइटर का यूज़ नहीं करने वाले हैं गाइस इसमें। सो, अब मैं इसको अच्छे से लगा लेती हूँ।
Guys this is amazing. आप देख रहे होंगे कि मेरी स्किन कितनी ज़्यादा ग्लो कर रही है इसको लगाने के बाद, and I love it. So ये भी हमने लगा लिया है। इसके बाद में हम प्राइमर यूज़ कर रहे हैं। सो, ये मेरे पास है Blue heaven का फ्लॉलेस Primer. गाइज आपको इनमें से कोई भी प्रोडक्ट परचेज़ करना है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहाँ से परचेज़ कर सकते हैं। और ये हम यूज़ करने वाले हैं। अगर आप चाहें तो प्राइमर स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है कि प्राइमर यूज़ कर लेना चाहिए। सो प्राइमर लगा लेते हैं। सो आफ्टर अप्लाइंग प्राइमर मैं यूज़ करने वाली हूँ foundation. सो गाइज़ ये है मेरे पास Faces Canada का वेटलेस मैट फिनिश foundation. काफ़ी ज़्यादा अच्छा एंड काफ़ी लाइट foundation है, जैसा कि हमें अपना मेकअप है जो वो नेचुरल सा रखना है। काफ़ी वेटलेस foundation है। ओके, foundation अप्लाई कर लेते हैं। मुझे ऐसे कर कर लगाना ना बहुत ज़्यादा पसंद है, इसलिए मैं ऐसे ही लगाती हूँ। उसके बाद क्या करना है, इसको ब्लेंड करना है। ऑब्वियसली हम क्या करेंगे और ज़्यादा कुछ कर भी नहीं सकते ना, तो हम ब्लेंड कर लेते हैं अपनी पसंद का ब्लेंडर लेकर। सो, मैं कौन सा ब्लेंडर यूज़ करूँ, चलिए मैं ये वाला ब्लेंडर यूज़ कर लेती हूँ। अभी भी ब्लेंडर को ऐसे मत यूज़ कीजिएगा कि लेकर बस यूँ यूँ कर दे रहे, इससे क्या होगा, आपका जो foundation है बिल्कुल ख़राब हो जाना है। इसलिए हमेशा डैब डैब कर कर ही हमें अपना ब्लेंडर यूज़ करना है। गाइस ये foundation वाला ब्लेंडिंग का तो काम हो गया है। अब चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की ओर, जो कि आपको पता ही होगा foundation के बाद तो ऑब्वियसली हम Conceler ही अप्लाई करेंगे। सो गाइस ये जो Conceler है ना, literally I am in love with this concealer. Swiss beauty का जो ये Conceler है, मुझे मतलब इतना ज़्यादा कोई प्रोडक्ट इतना भी तक पसंद ही नहीं आया। मुझे सिर्फ ये Conceler बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। इसको आप एज अ foundation भी यूज़ कर सकते हैं गाइस। बहुत ही लाइट कवरेज देता है, लेकिन ऐसा कवरेज देता है कि आपको लगे कि भाई हमने तो मेकअप बहुत ही नेचुरल सा किया है और आप मतलब अच्छे लगोगे, इसलिए मुझे ये बहुत ही ज़्यादा पसंद है Conceler. सो, ये हमारा डन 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 हो गया है। अब हमें क्या करना है, सो, ये है मेरे पास पर्पल का be your own B F F compact powder. इससे हम थोड़ा थोड़ा सा, बिल्कुल थोड़ा सा सेट कर लेते हैं, जिससे कि बाद में क्रीज व्रीज ना बने और हमारा मेकअप पैच ही ना हो।
हम थोड़ा सा इसको सेट कर लेते हैं। ये जो makeup look है इसमें थोड़े से लिप्स हमारे अच्छे दिखने चाहिए। ये है मेरे पास Ny Bae का lip plumper. So guys देख सकते हो इसमें दिख रहा है ना आपको। So as you know guys कि मेरे जो लिप्स हैं बहुत ही ज़्यादा पतले हैं, इसलिए मैं इसको यूज़ कर रही हूँ। सो, आपको थोड़ी सी अमाउंट में इसको लेना है एंड अपने लिप्स पर इस टाइप से एज अ lipbalm की तरह आपको इसको लगा लेना है। थोड़ी देर के लिए इंतज़ार करते हैं, जब तक हमारा मेकअप कंप्लीट होगा ना तब तक हम इसको लगा लगे रहने देते हैं। फिर उसके बाद में हम lipstick का यूज़ करेंगे। इससे मेरे लिप थोड़े से प्लम्पी हो जाएंगे और काफ़ी अच्छे लगने लगेंगे, इसलिए मैंने इसको यूज़ किया है। इसके बाद मैं ये Ny Bae का ये जो है Eyeshadow है इसको यूज़ कर रही हूँ। ये ब्राउन शेड Eyeshadow है, तो हमें ऐसे लुक में ऐसा ही Eyeshadow यूज़ करना है, तो इसलिए मैं ये वाला Eyeshadow यूज़ कर रही हूँ। इसमें इसी Eyeshadow को मैं एज अ ब्राउन्जर भी यूज़ करूँगी, क्योंकि ये जो Eyeshadow है ये हमारे दोनों काम में आने वाला है और इसका जो शेड है वो इसीलिए ही बनाया गया है कि हम इसको दो बार यूज़ कर लें, तो हम इससे ही काम चला लेते हैं। थोड़ा सा Eyeshadow यूज़ कर लेते हैं। Eyeshadow में बहुत ही लाइट रखना है। आप सोच रहे हो कि नहीं भैया थोप लेना है, तो ऐसा नहीं कुछ भी। सो I think ये हमारा डन हो गया है ऑलमोस्ट। ओके, चाहें आप अगर कि कॉन्टोरिंग तो फिर आप कर सकते हैं, बट अगर नहीं चाहते तो कोई बात नहीं है, कोई मसला नहीं है। अगर आपको ज़रूरत है तभी कीजिएगा, फालतू में करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ओके तो गाइस इसके बाद में हमें ब्लशिंग करनी है। तो ये मेरे पास Colors Queen की lipstick है। ये मुझे lipstick बहुत ज़्यादा पसंद है क्योंकि ये एकदम नेचुरल ब्लश का शेड देती है, इसलिए मैं इस lipstick को यूज़ कर रही हूँ। अब तो ये काफ़ी ज़्यादा मतलब यूज़ हो चुकी है। इस शेड को तो मैं डेली यूज़ करती हूँ, इसलिए ये बेचारी अब ख़त्म होने वाली है। ब्लेंड कर लेते हैं अच्छे से। ब्लशिंग भी कंप्लीट हो गई है। अब मैं mascara लगा रही हूँ। ये मेरे पास मियोन का mascara है, अच्छा लगता है मुझे, इसलिए मैं इसको यूज़ कर रही हूँ। सबसे ज़्यादा मेन रोल इसमें mascara का ही है। जो आपका अच्छा mascara हो ना कि हाँ ये वाला mascara मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है, आपको इसमें वही mascara यूज़ करना है गाइस।
मेरी आई लैशेज़ थोड़ी ठीक ठाक हैं तो इसलिए मुझे mascara ज़्यादा हैवी लगाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपकी बहुत ही छोटी आई लैशेज़ हैं तो फिर आप इसमें दो कोट का यूज़ कीजिए। लेकिन लोअर लैश लाइन को स्किप करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, ओके? हमारा Eyeshadow भी लग गया, mascara भी लग गया, हमारा सब कुछ हो चुका। अब हमें क्या करना है, अब हमें अपनी आईब्रोज़ को सेट करना है। ये है मेरे पास वाटरप्रूफ eyebrow पेंसिल, आप इसको यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मेरी आईब्रोज़ हैं वो काफ़ी ज़्यादा थिक हैं तो मुझे इसको फिल करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आपकी बहुत ज़्यादा हल्की हल्की आईब्रोज़ है ना और अगर आपके में गैपिंग हो रही है तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मुझे तो इसकी ज़रूरत नहीं है। लेकिन मुझे एक काम करना है, मुझे वैसलीन लेनी है। वैसलीन से अपनी आईब्रोज़ को थोड़ा नेचुरल लुक देना है, क्योंकि हमारे Makeup look में ये भी एक मेन काम है। अभी हम ब्रश की हेल्प से इसको सेट करेंगे। सो, ये भी मेरा ऑलमोस्ट डन हो गया है। उसके बाद में अब हमें lipstick लगानी है एंड लास्ट में हम अपना हाईलाइटिंग करेंगे। थोड़ी सी हाईलाइटिंग करनी बाकी है। ये न्यूड lipstick यूज़ कर रही हूँ। ओके, इसके बाद में आप चाहें आप चाहें नहीं, आपको करना है, आपको लिप ग्लॉस लगाना है जिससे कि ये जो लुक है वो थोड़ा सा ग्लॉसी हो जाए, आपके लिप्स भी ग्लॉसी हो जाएं। I think I should set in the mirror. Okay, मुझे इतनी lipstick ठीक लग रही है, अगर आप चाहें तो थोड़ी लाइट भी कर सकते हैं। ठीक है, मैं लाइट कर कर देखती हूँ, क्या पता है मुझे वो ज़्यादा पसंद आए। सो lipstick भी कंप्लीट हो गई है। उसके बाद में मैं एक बार इसको फिर यूज़ कर रही हूँ थोड़ा सा और शाइन के लिए।
सो गाइज़ ये भी हमारा कंप्लीट हो गया है। अब आपको जो भी ज्वेलरी वेयर करनी हो बहुत ही लाइट सी, तो आप वो कर लीजिए। तो मैं भी आपसे मिलती हूँ। सो गाइज़ ये होता है यहाँ पर मेरा makeup look कंप्लीट। मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि कैसा लगा। मुझे तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है, एकदम क्लीन गर्ल जैसा ही हुआ है, अच्छा हुआ है, मुझे पसंद आया। तो वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और Instagram पर जुड़े रहने के लिए मुझे फॉलो कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो मिलते हैं अपने अगले वीडियो में। Bye bye, take care.